दोस्तों, बड़ी खबर आई है चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से और आईपीएल 2022 में Mahendra Singh Dhoni हमको नहीं दिखेंगे कप्तानी करते हुए। Sir Jadeja रहेंगे चेन्नई सुपर किंग्स के अगले कप्तान और Mahendra Singh Dhoni सुरेश रैना के बाद Ravindra Jadeja होने वाले हैं तीसरे मात्र चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान। MS Dhoni के अगुवाई में चेन्नई सुपर किंग्स ने आईपीएल के चार टाइटल जीते हैं, लेकिन CSK के सीईओ काशी विश्वनाथन के मुताबिक MS Dhoni ये कई दिनों से सोच रहे थे और उनका ये मानना है कि ये एकदम सही समय है Ravindra Jadeja को कप्तानी सौंपने का, क्योंकि Ravindra Jadeja काफ़ी अच्छे फॉर्म में है और MS Dhoni ने कुछ ऐसा ही किया था विराट कोहली के साथ भी, जब विराट कोहली काफ़ी अच्छे फॉर्म में थे। तो ये ज़रूर कहेंगे MS Dhoni का ये फैसला एक बार फिर से हमको चौंकाने में सफल रहा है। लेकिन आपका क्या मानना है बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में। साथ ही साथ वीडियो को करें लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा उस बेल आइकन के साथ। शुक्रिया।